हेलो एब्रीवान, वेलकाउन तो माई चैनल, आज का जो वीडियो टॉपिक के कोस्टेन है ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको रूट के अंदर कुछ भैलू है, इसकी आपको सिंप्रिफाइदर के भैलू निकालना होगा, तो चलिए इस कोस्टेन को कैसी सोलेशन करते है दियान से देखिए, चैनल पे नए है तो चैनल को लाइक कोमेंट से आर और सबस्क्राइब ज़रूर कीजिए, तो पहले जो आपके रूट के अंदर जो नामबर लिखा हुआ है, उसे लिग लीजिए, अब दियान से देखिए, मैं क्या करूँगा, इसको करने के लिए मैं एलजेब्रिक फॉर्मूला, ए माइनस बी का होल स्क्राइब और ए प्लास बी का होल स्क्राइब यूज़ करके इस को सॉल्यूशन करोंगा, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जो टेन रूट सिक्स है, इसको में ब्रेक करके लिखूंगा, टू इन्टू ए इनको और रूट सिक्स को मैं लिखूंगा, रूट टू इन्टू रूट थ्री, क्योंकि अगर रूट ओभार ए इन्टू रूट ओभार बी होता है, तो उसकी भले भैलू रूट ओभार ए बी के बराबर होता है, ठीक है, और यहाँ पे जो 53 आपको गिवेन है ना, 53 को म मैं लिखूंगा, 50 प्लास 3, ऐसे लिखने की कारण ये है, कि मैं यहाँ पे आपको जो भैलू गिवेन है, A-B या A-B की फॉर्मूला में लिखने की कोसिस करूंगा, अगर यहाँ पे माइनास है, तो यहाँ पे A-B का होल्सकर की फॉर्मूला लिखूंगा, ठीक है, अब ध 5, root 2, इसको bracket में लिखूंगा, और यहाँ पे root 3 लिख दूंगा, उसके बाद धियान से देखिए, यहाँ पे आपको 50 को, यहाँ पे 5 root 2 के बराबर लिखना होगा, तो धियान से देखिए, 50 को मैं लिख सकता हूँ, 5 into root 2 का whole square, और यहाँ पे आपको 3 गिवेन है, मैं 3 को ल कि यहाँ पे जो value मैंने इसे break किया है, उसे लिख दीजिए, तो 50 की value के आएगा, 5 into root 2 का whole square, 3 का value के आएगा, root 3 का whole square minus, धियान से देखिए, इसको मैं लिखूंगा, 2 into 5 into root 2 into root 3, अब धियान से देखिए, a square plus b square minus 2ab, धियान से देखिए, algebraic formula a square plus b square minus 2ab की algebraic formula होता है, वो होता है, a minus b का whole square, अगर minus लहता है, तो यहाँ पे minus होगा, तो मैं इसे लिखने की कोईसिस करूंगा, और यहाँ पे a की value किया है, 5 root 2, और b की value किया है, root 3, तो यहाँ पे आजाएगा, 5 into root 2 minus root 3 का whole square, अब धि a square root, अगर root over x होता है, तो उसकी value x to the power half के बराबर होता है, ठीक है, तो यहाँ पे धियान से देखिए, तो यहाँ पे 5 into root 2 minus root 3 का whole square into, यहाँ पे square root 2 के मैं लिखूंगा, half लिखूंगा, धियान से देखिए, 2, 2 cancel हो गया, तो यहाँ पे 5 into root 2 minus root 3 x का answer हो जाएगा, जब तो यहाँ पे आपको value मिलेगा, 5 root 2 minus root 3, ऐसे ही इस question को करते है, दोस्तो question solution अगर अच्छा लगे तो चैनल को like, comment, share और subscribe जोड़ कीजिए, मिलते हैं next video में, thank you so much for watching my video.